कभी कभी किचन का काम हो या फिर घर का काम हो, होते छोटे हैं बट उनमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। अगर उन्हें tips एंड ट्रिक के थ्रू करें तो हमारे काम आसान हो सकते हैं। घरेलू नुस्खे अपनाएँगे तो आपके काम बहुत ही आसान हो जाएँगे। वेलकम टू माय चैनल, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के kitchen tips पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए और ये सब करना बिल्कुल फ्री है। तो चलिए देख लेते हैं।
नारियल का छिलका निकालना बहुत ही मुश्किल लगता है और कभी-कभी तो हाथों में भी लग जाता है। तो सबसे सिंपल तरीका बता रही हूँ, पहले भी मैंने शेयर किया हुआ है एक ट्रिक कैसे हम नारियल को अलग कर सकते हैं छिलका उसका। तो ये मेरा दूसरा है और भी बहुत सारे मैंने tips and tricks शेयर किए, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो आप क्या करें, बड़ा बर्तन ले और उसमें पानी गर्म करने के लिए रख दे। पानी अच्छा से गर्म हो जाए फिर उसमें नारियल डाल दे और नारियल जब आप डाल दे तो उसके बाद फ्लेम को हाई रखें और इसे एक उबाल आने दे। आप चाहे तो इसे ढक भी सकते हैं, ढक के एक से दो उबाल आने दे और उसके बाद आप इसे थोड़ी देर बाद इसी गर्म पानी में रहने दें और फिर इसे निकाल ले। फिर देखिए आपका नारियल का जो छिलका है ना अपने आप अलग हो जाएगा, आपको ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये आसानी से एकदम जो छिलका है इसका पूरा गोल का गोल निकल जाएगा, आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप जब गर्म पानी में से निकालें, इसे थोड़ा ठंडा होने दें, नहीं तो गर्म आपसे हाथ नहीं लगाया जाएगा। तो आप इसे ठंडा करके सिर्फ इसके जो किनारे है वो आप चाकू से इस तरीके से स्क्रैप कर ले और ये आप देखेंगे आसानी से निकल जाता है। अगर आप गर्म पानी में नहीं डाल के निकालना चाहते तो फ्रीजर में रख दे रात भर के लिए, सुबह देखिए अपने आप वो छिलका से अलग हो जाएगा। और ये गर्म पानी में भी डाल के आप कर सकते हैं, इससे कोई टेस्ट ख़राब नहीं होगा नारियल का। आप जो भी बनाना चाहते हैं इससे रेसिपी
ईजिली बना सकते हैं और इसमें आपका टाइम बहुत बचेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला tips भी देख लेते हैं। तो देखिए जब हम नेल पॉलिश लगाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है ना, नेल पॉलिश लगाते टाइम साइड में लग जाता है और वो बहुत ही गंदा दिखता है। इस तरीके से जब हम लगाते हैं ना तो लग जाता है और वो बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है, सूख जाता है। तो उसके लिए आपको ले लेना है वैसलीन या कोई भी मॉइस्चराइज़र क्रीम ले लीजिए और लेने के बाद आपको लगा लेना है नाखून के साइड में, पूरी उंगली में ही लगा लीजिए। और ये वैसलीन लगाने से होगा ये कि जब भी आप नेल पॉलिश लगाएंगे तो अगर साइड में लग भी जाता है ना तो ईजिली छूट जाएगा, सूखेगा नहीं। और जो हमने क्रीम लगाया उसकी वजह से आसानी से पुस जाएगा। देखिए मैं आपको करके दिखा रही हूँ। और ये छोटे नाखून हैं, अगर जिनके बड़े नाखून हैं ना उनके जो ये प्रॉब्लम होती है ना, तो ये ये tips अपना के देखिएगा, आपके जो नेल पॉलिश है ना साइड में बिल्कुल भी लगेंगे नहीं, एकदम इजीली छूट जाएंगे। और इस तरीके से नाखून के पीछे भी लग जाए तो आप इजीली छुड़ा सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला tips है बहुत काम का। देखिए जब भी हम तड़के वाली दही बनाते हैं तो क्या होता है ना, दही फट जाता है। आपको एक बढ़िया सा tips बता रही हूँ, अगर तड़के वाली दही बनाइएगा इस विधि से ना बिल्कुल भी फटेगी नहीं और दही एकदम अच्छी बनेगी गाढ़ी गाढ़ी सी। तो यहाँ पर दही है जो आप फ्रिज से पहले ही निकाल लीजिए, एकदम ठंडा दही मत लीजिएगा। अब यहाँ पर हम करेंगे तड़के की तैयारी।
तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक कढ़ाई और उसमें डाल दिया दो चम्मच तेल। अब इसमें हम डाल देंगे जीरा। जीरा थोड़ा सा चटक जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे लहसुन। अब देखिए, अब अगर आपको लहसुन पसंद है तो लहसुन अदरक ज़रूर डालिए, नहीं पसंद है तो आप इसमें सिर्फ प्याज डाल के भी बना सकते हैं। और या फिर जीरा और सूखी लाल मिर्च और तेज़ पत्ता, कड़ी पत्ता हो और सूखे मसाले डाल के भी तड़का लगा सकते हैं। बट यहाँ पे मैं लहसुन प्याज डाल के बना रही हूँ, तो मैंने इसमें लहसुन प्याज हरी मिर्ची डाल दी है और इसे थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक कुक कर लेंगे। और प्याज को हमें ओवर कुक नहीं कर ओवर कुक करने से इसका क्रंच ख़त्म हो जाएगा, तो थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे सूखे मसाले, हल्दी, धनिया, मिर्ची पाउडर और ये सब चीज़ें जितनी अपनी दही ली उसके अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। और यहाँ पर एक बात का ध्यान रखिएगा, आपको दही फ्रिज से निकाल के तुरंत तड़का नहीं लगाना है। आप तड़का लगाने के लिए दही को फ्रीज से पहले एक दो तीन घंटा पहले निकाल दीजिए, खट्टा नहीं होगा, बस ठंडा नहीं रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्योंकि अभी गर्मी है तो दही जो है ना एकदम ठंडी ठंडी में गर्म चीज़ें डालेंगे तो खट्टा भी हो जाएगा, टेस्ट भी चेंज हो जाएगा और दही फटने का भी डर रहेगा। तो यहाँ पर देखिए मसाले थोड़े से भुन जाएंगे, उसके बाद इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। थोड़ा सा ही पानी डालेंगे ताकि ये जो मसाले थोड़े से ठंडे हो जाए। और जब हम पानी डालेंगे थोड़ा सा देखिए एक से आधी चम्मच के करीब ही डालना है ताकि जो सूखे मसाले हैं ना वो भी अच्छी तरीके से पक जाए। क्योंकि मैंने सूखे मसाले डाले थे, अगर आप पानी में घोल के डालते हैं तो आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो अच्छी लगती है, tips पसंद आते हैं तो इसे एक लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। तो रिक्वेस्ट है कि दुनिया के किसी भी कोने से देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर छोड़ दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और देखिए जो तड़के वाली दही के लिए तड़का तैयार किया था वो तो तैयार हो गया, मैंने इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दिया है। अब इस दही में डाल देंगे और दही में डालने से पहले आप दही को अच्छी तरीके से फेंट ज़रूर लीजिएगा। अब ये जो मसाले हमने तैयार किए थे ये सारा डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और तड़का लगाने के बाद आप इसे फ्रिज में रख दीजिए, क्योंकि अगर आपको खाना है तो तुरंत खाइए, नहीं तो तड़का लगाने के बाद इसे फ्रिज में रख दीजिए। जब भी आपको खाना हो निकाल के आप इसे एंजॉय कीजिए। क्योंकि हमने दही में नमक मसाले डाल दिए तो खट्टा होने के चांसेस हो सकते हैं, तो इसलिए थोड़ी देर इसे फ्रिज में रख दीजिएगा। जब भी आपको खाना हो निकाल के इसे खाइए। और आज की ये tips पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपसे फिर मिलूँगी, तब तक ले बाय बाय।